कोरोना काल के बाद जैसे तैसे किसानों ने खरीफ की फसल ली थी। शुरुआत में मानसून के समय पर दस्तक देने और अच्छी बारिश होने से इस वर्ष किसानों को अच्छे उत्पादन की उम्मीद थी। सब कुछ ठीक चल रहा था कि अगस्त और सितंबर माह में हुई बारिश से कई इलाकों में बाढ़ आ गई, तो वहीं कुछ इलाकों में अतिवृष्टि होने से किसानों के खेत में खड़ी फसल पल भर में ही तबाह हो गई। जहां किसानों की सोयाबीन, कपास, तुअर की फसलों को भारी नुकसान, वहीं फलों की बगीचों को भी काफी नुकसान हुआ है। Nagpur जिले में इस वर्ष संतरा और मौसम्बी को भी भारी नुकसान पहुंचा है।
Nagpur जिले में अतिवृष्टि और बाढ़ के कारण संतरे की छियानवे दशमलव पचहत्तर हेक्टेयर और मौसम्बी की बीस दशमलव साठ हेक्टेयर फसल को नुकसान पहुंचा है। वहीं भारी बारिश के कारण संतरे की 7,808 और मौसम्बी का 1,645 हेक्टेयर फसल क्षेत्र प्रभावित हुआ है। इससे इस वर्ष फलोत्पादन में भारी गिरावट देखी जा रही है। इस वर्ष किसानों ने कृषि विभाग के खरीफ सीजन के नियोजन की अपेक्षा अधिक क्षेत्र में बुआई की थी। सोयाबीन का क्षेत्र भी काफी बढ़ गया था। किसानों को इस वर्ष अच्छे उत्पादन की उम्मीद थी। अन्य फसलों की तरह फल उत्पादन भी अच्छा होने की उम्मीद थी, लेकिन ऐन समय पर बारिश के कहर ने किसानों की सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। अन्य फसलों के साथ साथ संतरा और मौसम्बी को भी भारी नुकसान पहुंचा है। जिले में संतरा और मौसम्बी उत्पादन के लिए नरखेड़ और काटोल काफी चर्चित है। यहाँ पर किसान दोनों फलों की खेती पर अधिक जोर देते हैं और यहाँ के किसानों के लिए यह एक नकदी फसल है। लेकिन इस वर्ष भारी बारिश और अतिवृष्टि के कारण इन दोनों तहसीलों में दोनों फलों को काफी नुकसान पहुंचा है। नरखेड़ में तिरासी दशमलव दस हेक्टेयर, काटोल में दस दशमलव पैंतालीस हेक्टेयर और कलमेश्वर में तीन दशमलव बीस हेक्टेयर संतरे की फसल को नुकसान पहुंचा है। उसी प्रकार मौसम्बी की फसल को काटोल में सर्वाधिक नुकसान पहुंचा है। यहाँ पर बीस दशमलव साठ हेक्टेयर में मौसम्बी का फसल प्रभावित हुआ है।